सो हेलो बच्चा party, welcome back to STBG and this Sandeep भैया। Guys, JEE Main application form को लेकर बहुत सारे बच्चे परेशान हो रहे थे। मैंने कल शाम को भी एक वीडियो बनाया था, उसके बाद भी बच्चों के डाउट्स क्लियर नहीं हुए। पर टेंशन मत लो, इस वीडियो के माध्यम से I think तुम्हारा सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि तुम्हें और ज़्यादा फॉर्म के रिगार्डिंग टेंशन लेने की जरूरत पड़ेगी या फिर ज़्यादा सोचने की जरूरत पड़ेगी। जो भी तुम्हारे प्रॉब्लम्स है ना, ये सारे एक साथ में अभी क्लियर कर देता हूं। अगर गाइस मैं बात करूं कि फॉर्म भरने में प्रॉब्लम क्या आ रही है, तो देखो सबको प्रॉब्लम नहीं आ रही है। जो लोग जनरल हैं उनके में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, लेकिन जो किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, चाहे वो ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो या फिर एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो, उनको प्रॉब्लम आ रही है। और प्रॉब्लम क्या आ रही है कि वहां पर तीन चीजें मांगी जा रही है, मॉनिटरी है जो कि मॉनिटरी है, उसके बिना फॉर्म आपका आगे ही नहीं बढ़ेगा। पहला है category certificate, आपका category certificate number क्या है या उसकी आईडी क्या है, और दूसरा है कि आपका category certificate किस डेट को इशू हुआ था, category certificate issue date, और तीसरा अथॉरिटी कौन है जिसने आपके category certificate को इशू किया था। ये तीन मॉनिटरी चीजें मांग रही हैं। अब बच्चे पूछ रहे हैं कि भाई ये कहां मिलेगा, ये कैसे पता चलेगा, तो मैं तुम्हें बताता हूं। पहली बात कि ये कहां मिलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कल भी दिखाया था कि देखो, जैसा कि फॉर जैसा कि यहां पर तुम देख सकते हो, यहां पर तुम देख सकते हो कि एक बच्चे का ओबीसी क्या बोलते हैं कि ओबीसी सर्टिफिकेट है। अब देखो ओबीसी सर्टिफिकेट हो या ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट हो, उसके बारे में थोड़ी सी बात ही ध्यान रखना। अगर मैं ओबीसी सर्टिफिकेट के बारे में बात करूं तो ओबीसी सर्टिफिकेट के बारे में इन लोगों ने अपने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में एक लाइन साफ साफ दे रखी है कि OBC should be listed in current updated central list of OBCs. अब ऐसा क्यों है? क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो स्टेट गवर्नमेंट की लिस्ट में ओबीसी होते हैं पर सेंट्रल गवर्नमेंट की लिस्ट में वो जनरल होते हैं, और बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट में ओबीसी होते हैं पर स्टेट स्टेट गवर्नमेंट में ईडब्ल्यूएस या जनरल होते हैं। तो बहुत सारी जातियां ऐसी हैं जो दोनों लिस्ट में अलग अलग है। तो इस वजह से क्या है कि इन्होंने बोला है कि भैया जो सेंट्रल में सेंट्रल लिस्ट में जो जो जातियां सेंट्रल लिस्ट में अपडेटेड हैं सिर्फ उन्हीं को हम ओबीसी का दर्जा देंगे और उन्हीं को 27% का रिजर्वेशन देंगे। अगर आप स्टेट में हो, OBC present in the state list but not covered in the central list, अगर आप सिर्फ स्टेट में हो और सेंट्रल लिस्ट में कवर्ड नहीं हो तो आपको 27% का रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। हाँ, किसमें नहीं मिलेगा? आईआईटीज, एनआईटीज, ट्रिपल आईटीज, इन सब में नहीं मिलेगा। लेकिन जो आपके स्टेट के कॉलेजेस हैं, आपके स्टेट में हो सकता है आप ओबीसी, आप जैसे यूपी से हो तो हो सकता है आप एकेटीयू के कॉलेज में एडमिशन लेना चाह रहे हो, या फिर अगर आप दिल्ली से हो तो हो सकता है दिल्ली में दिल्ली के कॉलेजों में एडमिशन लेना चाह रहे हो, या फिर किसी और स्टेट से आप बिलोंग करते हो और उधर के अपने स्टेट के कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, तो वहां पर क्या होता है, वहां पर क्या है कि स्टेट लिस्ट में भी अगर आप हो तो भी आपको रिजर्वेशन मिलेगी। अब थोड़ी प्रॉब्लम ये हो जाती है कि बच्चे यहां, बहुत सारे बच्चे ऐसा होते हैं कि यहां यूपी में वो सेंट्रल मतलब अभी जोसा में जब फॉर्म भर रहे होते हैं, जब JEE Main का फॉर्म भर रहे होते हैं, तो एक प्रॉब्लम ये आती है कि बच्चा जो है सेंट्रल में ओबीसी है पर स्टेट सॉरी सेंट्रल में वो जनरल है पर स्टेट में ओबीसी है। अब इस चक्कर में सेंट्रल में चूंकि जनरल है तो JEE Main का फॉर्म भरते टाइम उसको एज ए जनरल भरना पड़ता है, और जब कहां पर जाता है, स्टेट में जाता है, तो फिर उसको अपने कैटेगरी को रिस्टोर करने के लिए स्टेट का certificate बनवा के लगाना पड़ता है। बहुत सारे बच्चों को ये सब पता नहीं होता है कि भैया हमारी तो ओबीसी रैंक है ही नहीं, हम क्या करेंगे। इस चक्कर में वो एज ए जनरल ही ट्रीट हो जाते हैं अपने स्टेट में भी, पर नहीं है, पर ऐसा नहीं है, वहां का ट्रिक है जो तुम्हें अप्लाई करना चाहिए। और एज अ काउंसलर मैं बहुत सारे बच्चों को बताता हूं, गाइड भी करता हूं कि कहां पर अपने कैटेगरी का बेस्ट वे में आप कैसे बेनिफिट ले सकते हो। बट अपार्ट फ्रॉम that अगर मैं आपको बताऊं तो ओबीसी में तो भाई साफ साफ बात है कि आपका सेंट्रल का होना चाहिए, स्टेट से काम नहीं चलेगा। एससी एसटी में ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लगा लो। अब बात आती है ईडब्ल्यूएस की, तो देखो ईडब्ल्यूएस में बच्चे पूछते हैं कि हमें कौन सा लगाना है, हम हमें कौन सा लगाना है, स्टेट वाला या कौन सा वाला, स्टेट वाला ईडब्ल्यूएस चलेगा या सेंट्रल वाला ईडब्ल्यूएस चलेगा। तो देखो ईडब्ल्यूएस में ना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसका फॉर्मेट। ये जो चीजें हैं, ये जो चीजें हैं, पहला आ, पहली चीज ये है इस ईडब्ल्यूएस में ध्यान देना, क्योंकि सेम ही सेम ही चीजें ईडब्ल्यूएस के लिए अपडेट की गई हैं स्टेट में भी और सेंट्रल में भी, बहुत सारी स्टेट में, पर कुछ कुछ स्टेट में थोड़ी थोड़ी अलग हैं। जैसे कि अगर जैसे ही जो जोसा का फॉर्मेट है, जोसा के फॉर्मेट में बोला गया है कि हम ईडब्ल्यूएस में सिर्फ उसी को मानेंगे भैया जिसके पास आठ लाख से कम की आठ लाख से कम का इनकम हो इस फाइनेंशियल ईयर में, मतलब हर फाइनेंशियल ईयर में आपका एनुअल इनकम जो होगा आठ लाख से कम होना चाहिए, और साथ ही साथ इनमें से कोई भी एसेट आपके पास नहीं होना चाहिए, मतलब पांच एकड़ से ज्यादा एग्रीकल्चर लैंड नहीं होना चाहिए, ये सारी चीजें नहीं होनी चाहिए। अब अगर आपके भी फॉर्मेट में ये सारी चीजें हैं और आप स्टेट के भी फॉर्मेट में बनवा रखा है तो भी मेरे हिसाब से आप उसे लगा सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर आपने सेंट्रल का बना रखा है तो भैया सेंट्रल वाला तो यही है, यही फॉर्मेट है सेंट्रल का, सेंट्रल वाला तो चलेगा ही चलेगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप ये सारी चीजें देख लेना कि आपके फैमिली की इनकम आठ लाख से ज्यादा की ना हो और आपके पास ये सारे एसेट ना हो, लाइक कि आपके पास इतना लैंड ना हो, फ्लैट ना हो, फलाना ढमकाना, ये सारी चीजें आप यहां पर देख सकते हो, स्क्रीनशॉट लेके रख लो, दैट्स इट. अब सवाल आता है कि भैया ठीक है, स्टेट में हमें पता चल गया कि चलो ईडब्ल्यूएस वालों को क्या करना है और क्या नहीं करना है, अभी बताओ यहां पर भरना क्या है। सिंपल बात है, ये जो हमारा फॉर्म भरते टाइम आता है, ये हमारे फॉर्म भरते टाइम जो आ रहा है, ये आईडी प्रमाण पत्र और श्रेणी प्रमाण पत्र जारी करने की तिथि और प्रमाण पत्र जारी करने वाले प्राधिकारी का नाम यहां भरना गया है। तो यहां सिंपल एज सच कुछ ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। यहां पे जैसे अगर मैं ओबीसी की बात करूं तो देखो ये है प्रमाण पत्र क्रमांक, यही हमें भरना है। जहां प्रमाण पत्र क्रमांक आईडी नंबर मांग रहा है, हमें क्या भरना है, हमें यही भरना है, ये दिस इज आवर प्रमाण पत्र क्रमांक पहला, ठीक है, इसको उठा के भर दो। दूसरा भैया जारी करने का दिनांक, तो ये जारी दिनांक यहाँ पे लिखा हुआ है ना, इशूइंग डेट जो लिखा हुआ है, अब मैंने इसे मिटा दिया है, आ, किसी बच्चे का था, ठीक है, तो तुम ये वाला फटाक से लगा देना, खत्म बात। अब साथ में सवाल आता है कि भैया इशू करने वाले अथॉरिटी का नाम बताइए, क्या लिखे। तो देखो ये है ना, सक्षम अधिकारी या तहसीलदार का डिजिटल हस्ताक्षर होगा तुम्हारे पास भी आ, कि आ, कौन तहसीलदार था या सक्षम अधिकारी था जिसने इसको इशू किया है। अब जैसे इसको इशू किए हैं अलका सिंह, अब इनका नाम है यहाँ पर, यहाँ पर इनका क्या है, नाम है। अब ये इनका डिजिटल साइन यहाँ कर दिया, यहाँ करना चाहिए, पर इसका इनका डिजिटल साइन मतलब यहाँ पर हो गया। तो हमें जैसे हमें यहाँ पर इशूइंग अथॉरिटी के नाम के जगह पे हमको अलका सिंह लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा? अलका सिंह लिखना पड़ेगा। डेट क्या है वो डेट वहां से देख के लिख लो, और category number या certificate क्या है यहाँ से वहां जा, जो मैं बताया वहां से तुम जाके देख के लिख लो। सेम चीज ईडब्ल्यूएस में है, जब तुम ईडब्ल्यूएस certificate बनवाओगे तो यहाँ पे certificate number वो लोग देंगे जो कि मॉनिटरी है, किस डेट को ये लोग इशू कर रहे हैं वो भी देंगे, ये मॉनिटरी है। और साथ ही साथ यहां पर आ, तुम्हारा जो सील ऑफिसर होगा, एटलीस्ट तहसीलदार तो होगा ही होगा, या जो भी होगा, जो भी अधिकारी होगा उसका नाम यहां पर होगा, ठीक है, यहाँ सिग्नेचर होगा, फिर उसका नाम होगा और उसका डेजिग्नेशन क्या है ये भी होगा। ध्यान रखना कि इस चीज का ध्यान रखना कि the income and asset of the families as mentioned would be required to be clarified by the officer not below the rank of tehsildar. ये ध्यान रखना, ये जो भी डेजिग्नेशन होगा उसकी रैंक तहसीलदार या फिर उससे ऊपर की होनी चाहिए। This is important point, आप बनवाते समय इस चीज का ध्यान रखिएगा। That's it. अब ये तो उनके लिए हो गया भैया जिनके पास certificate है। जो जनरल वाले हैं उनको अप्लाई करने में कोई दिक्कत नहीं आएगा, तुम डायरेक्ट डायरेक्ट भर लो, कोई दिक्कत नहीं है। जो category वाले हैं उनको भी दिक्कत नहीं आएगा अगर उन्होंने बनवा लिया है तो, ठीक है। अब बच्चे कह रहे हैं भैया, कुछ बच्चों का सवाल है कि भैया मेरे पास 2023 का है, कुछ कह रहे हैं मेरे पास 2022 का है, कुछ कह रहे हैं भैया मेरे पास 2021 का है। तो देखो अगर मैं ईडब्ल्यूएस certificate की बात करूं तो ईडब्ल्यूएस certificate सिर्फ और सिर्फ वन ईयर के लिए वैलिड होता है, वन ईयर के लिए वैलिड होता है। तो अगर तुम्हारा अभी वन ईयर नहीं हुआ है तुम आराम से अप्लाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। कास्ट certificate की बात करूं तो जो स्टेट गवर्नमेंट का कास्ट certificate है, जैसे यूपी गवर्नमेंट, ये तीन साल के लिए वैलिड होता है। तो वैसे तो मेरे हिसाब से अगर caste certificate, OBC caste certificate अगर तुम पुराना भी लगाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। एससी एसटी में तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं आएगा। ओबीसी वगैरह में क्या है कि अगर एससी एसटी वाले भी ध्यान रख लें कि उनका ना जो रिवाइज्ड हुआ था, एक अपडेट हुआ था बीच में, उसके बाद का ही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि बहुत बाबा आदम के जमाने का लेके आ गए कि अरे हमारे दादा एससी थे, ऐसा वाला नहीं चलेगा, ठीक है। हाँ, कास्ट certificate जो है इसमें तुम ध्यान रखना कि आ, आ, अगर 2023 का भी तुम लगा रहे हो तो मेरे हिसाब से चल जाएगा, 2022 का भी चल जाना चाहिए, पर फिर भी पर फिर भी आ, हमें ट्राई करना है कि लेटेस्ट वाला ही बनवा लें, ठीक है। अब देखो अगर तुम चाहे लेटेस्ट बनवाओ या पुराना लगाओ, एक बात मैं तुम्हें खुल के बताता हूँ कि जब तुम्हारा एडमिशन हो रहा होगा ना, जब तुम्हारा एडमिशन हो रहा होगा, अभी 2024 चल रहा है, नेक्स्ट ईयर दो, 2025, तो एडमिशन के टाइम पे ये लोग अप्रैल के बाद के अप्रैल, एक अप्रैल के बाद कमाने मांगेंगे, न्यू फाइनेंशियल ईयर का मांगेंगे। जोसा जो है इस, अगर तुम अभी बनवा भी लेते हो तो भी इस वाले से नहीं मानेगी, ये बोलेगी कि भैया हमको नए फाइनेंशियल ईयर का चाहिए, क्योंकि क्या पता कौन कौन ओबीसी वाला कैंडिडेट क्या कर, कर गया हो, भैया जनरल में शिफ्ट हो गया हो, बहुत पैसा कमा लिया हो, या ऐसा भी हो सकता है बहुत सारा ईडब्ल्यूएस वाला सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस वाला बंदा बहुत अमीर हो गया हो। तो आप नए फाइनेंशियल, नए फाइनेंशियल ईयर का क्या करिए भैया, हमें दीजिए, हम उसी को मानेंगे, हम इन सब चीज़ों को, इन चोचलों के चक्कर में नहीं पड़ेंगे, हम इसको, इन सबको नहीं मानेंगे। तो this is a important point, इस बात का ध्यान रखना। अब तो सवाल है कि भैया मेरे पास सर्टिफिकेट नहीं है तो क्या मैं बनवाऊं या ना बनवाऊं, बहुत सारे बच्चों का ये सवाल है। तो देखो मैं तो तुम तुम्हें यही कहूंगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे हैं कि शायद एनटीए ने गलती कर दिया है। तो पहले तो ये समझो कि एनटीए ने गलती नहीं किया है, <laughs> एनटीए से कोई गलती नहीं हुई है, एनटीए ने इस बार इस जानबूझ के किया है और एक करना भी चाहिए था। हाँ, बस समस्या ये है कि उसने एक तो फॉर्म भरने का टाइम कम दिया है और दूसरा क्या है कि विदाउट पीरियड नोटिफिकेशन का ये काम किया गया है, जो कि बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इस चक्कर में आ, आ, मतलब परेशान हो गए हैं, लाइक कि आ, उनके अंदर एक एंजाइटी सी आ रही है कि भैया मेरा फॉर्म नहीं भरा पाएगा, फॉर्म नहीं भरा पाएगा। ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। अब सवाल है कि ऐसा हुआ क्यों है, पहले तुम ये समझो, फिर एनटीए के बारे में उल्टा सीधा जो भी बोलना होगा बोल लेना यार, मैं मिल के साथ बोलेंगे, लेकिन पहले ये समझो ऐसा हुआ क्यों है, उसके बाद मैं बताऊंगा कि फिर तुम्हें क्या करना चाहिए। और अगर तुम्हें लगे कि मैं ठीक बोल रहा हूं तो बहुत बढ़िया, तुम्हें ना लगे ठीक नहीं बोल रहा हूं तो फिर कुछ नहीं कर सकता मैं, है ना। पर मेरा जो रीजन है, मुझे लगता है this is the perfect perfect reason, और इसी रीजन की वजह से ऐसा हुआ भी है और ऐसा होना भी चाहिए था, क्योंकि मैं कई सालों से इस चीज़ को देख रहा था और क्योंकि I am a professional counsellor, तो मैं इस चीज़ देखता हूँ कि मेरे पास बहुत सारे बच्चे आते थे हर साल और पूछते थे भैया यार मैं हूँ तो जनरल, पर मुझे लग रहा है मेरा ईडब्ल्यूएस बन जाएगा इधर उधर से, या जैसे भी मतलब पॉसिबिलिटी है कि शायद मैं ईडब्ल्यूएस बनवा लूँ, बताओ मैं क्या करूँ, ईडब्ल्यूएस डालूँ या जनरल डालूँ। तो मैं जनरली यही बोलता था, ये सारे लोग, सारा काउंसलर जो भी एक्सपर्ट काउंसलर है वो यही बोलेगा कि अभी एक काम करो, तुम खुद को एज अ ईडब्ल्यूएस डाल लो, ईडब्ल्यूएस डाल लो, बाद में अगर तुम्हारा सर्टिफिकेट बन जाता है तो ठीक है, बहुत बढ़िया, ईडब्ल्यूएस तुम रहोगे, और अगर ईडब्ल्यूएस नहीं भी बनता है तो तुम्हारा एप्लीकेशन ये कैंसिल नहीं कर देंगे, क्योंकि बच्चों को नहीं पता होता था, हमें पता है क्योंकि हम हर साल इस काम को कर रहे हैं। तो ये लोग बोलते, हम लोग यही बोलते थे यार कि देखो तुम्हारा एप्लीकेशन तो कैंसिल होगा नहीं, हमें बस एक एप्लीकेशन लिखना होगा, डिक्लेरेशन देना होगा एनटीए को कि देखो यार हम पहले जनरल थे, पहले ईडब्ल्यूएस थे, अब जनरल हो गए हैं, तो हम अपना कैटेगरी चेंज करना चाहते हैं। तो कैटेगरी शिफ्ट करने का ऑप्शन आता था जो समय, और कैटेगरी रिस्टोर करने का भी ऑप्शन आता था, तो कैटेगरी शिफ्ट करवा देते थे हम लोग कि चलो यार अब तुम जनरल हो तो चलो तुम ईडब्ल्यूएस नहीं बनवा पाए और खुद को ईडब्ल्यूएस दिखा रहे हो, एक काम करते हैं तुमको जनरल में क्या, क्या करवा देते हैं, शिफ्ट करवा देते हैं, डिक्लेरेशन फॉर्म डाल के शिफ्ट हो जाता था, बहुत ईजिली हो जाता था, बहुत ही स्मूथली हो जाता था।
अब इस प्रॉब्लम को, अब ये प्रॉब्लम अब जाके इनको पकड़ में आई है कि यार ये तो एक तरीके से मतलब जानबूझ के हो रहा था। वो सिस्टम जैसे अगर कोई ओबीसी क्लेम कर लिया और बाद में पता चला कि ओबीसी नहीं है, तो उस केस में क्या होता है, उस केस में क्या होता है ना कि उसको जनरल में शिफ्ट कर दिया जाता है, उसकी उसको काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर करने के बजाय उसको क्या किया जाता है, जनरल में शिफ्ट कर दिया जाता है। बात समझ रहे हो? मतलब उसके कोई ईडब्ल्यूएस का रैंक लेके गया तो उसको जनरल के रैंक पे शिफ्ट कर देंगे, लेकिन काउंसलिंग में बने रहने देंगे कि चलो ठीक है काउंसलिंग करवा लो, एडमिशन ले लो। अब ये बात अब जाके इनको पकड़ में आई है कि इसका सीधा इफेक्ट यहां पड़ रहा था, इसका सीधा इफेक्ट यहां पड़ रहा था और बाकी बच्चों का नुकसान हो रहा था। अब कैसे नुकसान हो रहा था पहले तुम इसको समझ लो, उसके बाद हम देखेंगे कि जिसके पास certificate नहीं है उसके लिए क्या सोल्यूशन है, and I think that will be your best solution. और पहले इसको समझते हैं कि क्या नुकसान हो रहा था। अब देखो हर साल जितने लोग, जैसे पिछली बार लगभग चौदह लोग के आस, चौदह लाख के आसपास लोग एग्जाम दिए थे या सॉरी अप्लाई किए थे। अब इनमें से चौदह साढ़े चौदह लाख में से एक करेक्ट डेटा है कि दो लाख पचास हजार दो सौ चौरासी बच्चों को जेईई एडवांस के लिए क्वालिफाई करा गया था। अब इनको क्या करना था, इतने बच्चों में से मात्र इतने बच्चों को ही जेईई एडवांस के लिए एलिजिबल करना था, जेईई एडवांस में बैठने देना था। अब इसी के हिसाब से कट ऑफ बनाई गई। अब जब इतने बच्चे थे जिनको एग्जाम में बैठने देना था, तो इसमें 27% बच्चे लेने थे ओबीसी से, क्योंकि इनका रिजर्वेशन है, 10% बच्चे लेने थे ईडब्ल्यूएस से, बाकी ऐसे 15% एससी से, 5% एसटी से, जो भी रिजर्वेशन यहाँ पर इन लोगों ने दे रखा है कि भैया सॉरी एसटी से हम 7.5 लेंगे, एससी से 15% लेंगे, ओबीसी से 27% लेंगे, तो इसमें से इतने बच्चे हर कैटेगरी के उठाने थे इनको, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पे उठाया भी है। टोटल दो लाख पचास हजार दो सौ चौरासी में दस परसेंट बच्चे जो हैं ईडब्ल्यूएस के हैं। अब तुम देख लो दो लाख पचास हजार का लगभग लगभग मोटा मोटी दस परसेंट कितना होगा, पच्चीस हजार ही होगा, और इसका सत्ताईस परसेंट कितना होगा, दो लाख पचास हजार का सत्ताईस परसेंट मोटा मोटी सड़सठ हजार होगा। तो तुम देख रहे हो कि इतने बच्चे जितना उनका रिजर्वेशन था उतने बच्चे इन लोगों ने क्या किए, यहाँ पे इन लोगों ने उठाए हैं। हर कैटेगरी के हिसाब से उतने बच्चों को एलिजिबल किया गया है और उसी के हिसाब से इनका कट ऑफ भी बना है। जनरल में इतने बच्चे लिए गए थे तो उनका 93 परसेंटाइल कट ऑफ बना, और ईडब्ल्यूएस में इतने बच्चे लिए गए तो टॉप के ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों को 93 के बाद से टॉप के ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों को लिया गया था तो उनका 81 परसेंटाइल कट ऑफ बना, और ओबीसी के सड़सठ हजार पांच सौ सत्तर बच्चों को लिया गया था टॉप के, तो उनके 79.67 कट ऑफ बना, एससी का साठ परसेंट, साठ, सिक्सटी परसेंटाइल कट ऑफ बना, और एसटी का 46 परसेंटाइल कट ऑफ बना था उनका, ठीक है। ये कट ऑफ किस लिए था, जेईई एडवांस में बैठने के लिए था। अब इसको ध्यान से समझना, ये सब गणित ना लोग जानते नहीं है, बच्चा आता है पेपर देता है चला जाता है, पर उसको पता ही नहीं है कि उसकी मार्किंग स्कीम क्या है, उसके साथ एनटीए में क्या किया जा रहा है, what what ever is going, उन्हें नहीं समझ में आता है। पर चूंकि I am a counsellor, सो मैं ये बात तुम्हें समझा रहा हूं कि समझो, अब इसमें होता क्या था, मान लेते हैं ईडब्ल्यूएस में, मान, मैं किसी कैटेगरी को टारगेट नहीं कर रहा और मैं किसी व्यक्ति को भी टारगेट नहीं कर रहा, मैं बता रहा हूं बस तुम्हें कि ईडब्ल्यूएस में पच्चीस हजार, लगभग लगभग पच्चीस हजार उनतीस बच्चों को लेना था जो इन्होंने लास्ट टाइम लिया था। अब इसमें से मान लेते हैं 500 बच्चे ऐसे थे, 500 एक जनरल डेटा ले लेते हैं, 500 बच्चे ऐसे थे जिनके पास ईडब्ल्यूएस का certificate नहीं था, क्योंकि पहले जब JEE Main का पिछले साल या उससे पहले जब JEE Main का फॉर्म भरा जाता था तो बस पूछा जाता था कि आप कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, कोई प्रूफ नहीं मांगा जाता था, तो कोई डाल देता था, कोई ओबीसी डाल दिया, कोई एससी डाल, कोई ईडब्ल्यूएस डाल दिया। हाँ, बाद में काउंसलिंग के टाइम पे उनको एलिजिबल नहीं किया जाता था, या फिर अगर किसी का पुराना और धुराना रहता था तो उसकी सीट भी कैंसिल होती थी, ठीक है, ये चीज होता था, लेकिन वो बाद में जाके होता था, तब तक नुकसान हो चुका होता था उन बच्चों का जो इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। कैसे, मैं तुम्हें समझाता हूं। अब जैसे मान लो ईडब्ल्यूएस में इतने बच्चे क्वालिफाई करने थे, जिसमें 500 बच्चे ऐसे थे जिनको क्वालिफाई कर दिया गया ईडब्ल्यूएस समझ के, ठीक, लेकिन बाद में पता चला कि उन्होंने अपनी कैटेगरी चेंज करवा ली और वो लोग एलिजिबल ही नहीं थे, मतलब वो लोग ईडब्ल्यूएस थे ही नहीं, उनका ईडब्ल्यूएस बन ही नहीं पाया, वो लोग ईडब्ल्यूएस के लायक नहीं थे या फिर जनरल थे या जो भी थे, लेकिन इन्होंने क्या किया, इनके बीच में बैठ लिया और अपने को क्या करवा लिया, जनरल से तो क्वालिफाई हो नहीं रहे थे, इन्होंने ईडब्ल्यूएस से खुद को क्वालिफाई करवा लिया, ठीक है। बाद में भले इनका कुछ, इनको कुछ फायदा नहीं हुआ, लेकिन इनिशियली इन्होंने, इन्होंने क्या करा, खुद को क्वालिफाई करवा लिया। तो इनके चक्कर में 500 बच्चे और क्वालिफाई हो सकते थे, 500 बच्चे और क्वालिफाई हो सकते थे, पर चूंकि ये इनके साथ थे, इनको ईडब्ल्यूएस में जोड़ लिया गया, इन्होंने फॉर्म में डाल दिया था कि हम ईडब्ल्यूएस हैं, इनको ईडब्ल्यूएस रैंक भी दे दिया गया और इनको क्वालिफाई भी कर दिया गया। अब ये 500 बच्चों का नुकसान हो गया, इन्हीं के ईडब्ल्यूएस वाले 500 बच्चों का नुकसान हो गया जो एक्चुअली में ईडब्ल्यूएस थे, पर वो उनको लिया नहीं गया क्योंकि उनके जगह इनको ले लिया गया, समझ रहे हो ना, I hope you are getting. और सेम केस ओबीसी में भी होता है, बहुत सारे बच्चे ओबीसी नहीं होते हैं, इनिशियली डाल देते हैं, बाद में certificate नहीं बन पाता है, तो उस टाइम पे वो क्या करते हैं, खुद को एक डिक्लेरेशन फॉर्म दे के एंटी जोसा से अपने को जनरल में शिफ्ट करवा लेते हैं। पर जो लोग जनरल में जाते हैं, अब वो किसकी सीट खा गए, ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे की सीट खा गए। अगर वो नहीं होते तो उनके जगह बाकी के ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों को मौका दिया जाता, उनको कट ऑफ क्लियर, उनकी कट ऑफ क्लियर कराई जाती। I hope you are getting my point. अब ये बात अब जाके पकड़ में आई है इनको, हो सकता है पहले से पकड़ में आ रही हो, लेकिन ये लोग इस पे कुछ स्टेप नहीं ले रहे हो, पर अब जाके इनको पकड़ में आई है कि यार, क्योंकि सीटों में लफड़ा हो जाता है ना, सोचो सीटों में क्या हो जा रहा है, लफड़ा हो जा रहा है कि आईआईटीज में उस पर्टिकुलर कैटेगरी की वो वाली सीट ही नहीं फुलफिल फुलफिल हो पा हो, हो पा रही होगी, ये भी एक रीजन हो सकता है। तो मतलब there are a lot of reason कि किसी किसी ना किसी पर्टिकुलर कैटेगरी का यहां पर क्या हो रहा था, नुकसान हो रहा था। तो इसलिए इन्होंने बोला कि यार एक काम करते हैं, इनसे पहले ही ले लेते हैं। किसमें ले लेते हैं? फॉर्म भरते टाइम ही ले लेते हैं, क्योंकि जो एक्चुअल में उस कैटेगरी से बिलोंग करेगा वो सर्टिफिकेट देगा, और जो एक्चुअल में नहीं बिलोंग करेगा वो नहीं देगा। ये बात सोच के इन्होंने क्या करा, यहां पर इंप्लीमेंट कर दिया। अब इससे हो गई समस्या। समस्या क्या हो गई, क्योंकि हम तो मान के बैठे थे कि अभी सर्टिफिकेट मांगा नहीं जाएगा और हम इतना जल्दी सर्टिफिकेट बनवाए कहां से। ये हो गई एक्चुअल में समस्या, क्योंकि बच्चों के पास टाइम कम है और बच्चों को अपनी प्रिपरेशन करनी है, क्योंकि भैया जनवरी में एग्जाम है और सर्टिफिकेट के लिए भैया भागा दौड़ी लगानी पड़ती है। अब कुछ बच्चे कमेंट में भी बता रहे थे कि भैया हमारे यहाँ तो हड़ताल चल रही है, अब हम कैसे सर्टिफिकेट बनवाएं, तो obviously this is a problem, ठीक है। तो इस साल मेरे हिसाब से जो एनटीए को सॉल्यूशन, क्योंकि अभी तो देखो दिवाली वाली है, एनटीए के जो भी ऑफिसर्स होंगे मस्त अपने घर पे अभी मे बी हो सकता है कुछ काम करने वाले हों, मेरी तरह रात को चार बजे वीडियो बना रहे हो तो I don't know, बहुत सारे ऐसे आ, आ, कर्मचारी होते हैं एंड बिल्कुल सैल्यूट है उन लोगों को जो लेट नाइट भी वर्क करते हैं, ठीक है, सेम सैलरी पर। तो अभी क्या है कि आ, आ, वो छुट्टी पे ही होंगे तो they can't do anything. May be after Diwali ऐसा हो सकता है कि उनकी एक मीटिंग हो और इस बार के लिए, सिर्फ इस बार के लिए मेरे हिसाब से रिलायबिलिटी दे दे कि चलो यार हम क्या कर रहे हैं कि अभी तुमको ये ऑप्शनल कर दे रहे हैं, या फिर अभी हम क्या कर रहे हैं तुमसे एक डिक्लेरेशन ले ले रहे हैं बाकायदे, और at the time of result, result देने से पहले हम तुमसे सर्टिफिकेट मांगेंगे तब तुम दे देना, या फिर और भी कोई, कोई ना कोई ये लोग जुगाड़ या कोई ना कोई ये लोग दिमाग तो लगाएंगे मेरे हिसाब से। देखते हैं क्या ये लोग करते हैं, ठीक है, क्या ऑप्शन है आपको दे सकते हैं so that you can do, you can do your arrangement. तो जो भी हो सकता है वो सारी चीज़ें ये लोग मे भी करें, uh, हो सकता है एनटीए का क्लेरिफिकेशन आए तो वेट कर सकते हैं अपन लोग एनटीए के क्लेरिफिकेशन का। लेकिन अब सवाल क्या है कि भैया हम एनटीए के क्लेरिफिकेशन का वेट करें या फिर हम सर्टिफिकेट बनवाएं। तो मैं बोलूंगा यार देखो, दो बार सर्टिफिकेट बनवाने में ऐसा नहीं है कि बहुत पैसे चले जाएंगे। ओबीसी सर्टिफिकेट बनवाने में टू बी ऑनेस्ट सौ रुपया लगता है बस, सच बता रहा हूं। अगर दो बार भी बनवाना पड़े तो बनवा सकते हो, मेरे हिसाब से तो बनवा लेना चाहिए, क्योंकि हम करियर के साथ नहीं खेल सकते भैया। एनटीए है, मान लो इसको सुनाई नहीं दिया कि क्या चल रहा है मेरे को, I don't know anything, भैया हमने फॉर्म दे दिया, तुम भरो, अपना काम करो, अपना एग्जाम दो, जाके जोसा से समझो, हमको कोई लेना देना नहीं है। अगर ऐसा कुछ हुआ केस तो फिर तुम्हारे लग जाएंगे, उससे अच्छा, क्योंकि फिर, फिर तो तुम चाहे जिस भी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो तुमको एज ए जनरल ही भरना पड़ जाएगा या फिर छोड़ना पड़ जाएगा, कुछ भी हो सकता है, any, anything can, can be happen. तो उसका सॉल्यूशन यही है कि आप आराम से जाइए, सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करिए, और ओबीसी वगैरह तो मेरे हिसाब से यार देखो एक दो हफ्ते में बन जाता है, <laughs> एक दो बाईस नवंबर से पहले पहले गारंटेड मेरे हिसाब से बन जाना चाहिए, अगर तुम एक्चुअली में ओबीसी से बिलोंग करते हो तो। हाँ, अगर नहीं करते हो तो वेरिफिकेशन में टाइम लगेगा। <clears throat> और सेम चीज़ ईडब्ल्यूएस में है। ईडब्ल्यूएस में तो थोड़ा टाइम लगता है, मेरे हिसाब से लगता है, पंद्रह बीस दिन हो सकता है लग जाए, लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली हो जाना चाहिए। अगर ईडब्ल्यूएस से तुम एक्चुअली में बिलोंग कर रहे हो तो मोस्ट प्रॉब्ली आई थिंक तुम्हारा ये काम हो जाना चाहिए। बट देखते हैं, तुम अगर अभी भी अप्लाई कर दो, है ना, कोशिश करते रहो, कोई बड़ा काम नहीं है ऐसा डॉक्यूमेंट बनवाना, अगर तुम रियली में एक्चुअल में बिलोंग करते हो तो। अब तुम्हें पता है कि मोस्ट ऑफ द जनता ऐसी है जो बिलोंग नहीं करती है, <laughs> ठीक है, पर अगर तुम एक्चुअली बिलोंग करते हो तो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बन जाएगा। और अगर एक बार अभी बन जा रहा है तो बाद में एक बार और बनवा लेना न्यू फाइनेंशियल ईयर के बाद एडमिशन के टाइम पे, अगर जोसा मांगती है तो। और अगर नहीं मांगती है तो कोई बात नहीं यार, फिर तो इसी से काम चल जाए तो वेल डन है। पर फिर भी देखते हैं कि क्या रहता है इनका सिनेरियो। अभी ये पहली बार इन लोगों ने इंप्लीमेंट किया है और इंप्लीमेंट होना भी चाहिए था, क्योंकि सोचो अगर ये पाँच सौ बच्चे, अगर ये पाँच सौ बच्चे अब जनरल में चले जाएंगे तो बाकी के पाँच सौ बच्चों को मौका मिल जाएगा सेलेक्ट होने का, कट ऑफ को क्लियर करने का। बात समझ में आ रहा? अब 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 और उस तरीके से क्या होगा, फिर ये वाली जो कैटेगरी की कट ऑफ है और डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि जो बच्चे बहुरूपीय बन के बैठे थे, जो बच्चे E W S, O B C, S C, S T ये सब बन के बैठे थे, ये क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट कर दिए जाएंगे इधर से। तो इन बाकी के बच्चों को क्या मिलेगा, एक शानदार मौका मिलेगा, जो कि अच्छी चीज़ है। और अगर इसके बारे में एनटीए पहले से ही सोच के चल रही है तो that's a very good. I hope तुम्हें पूरा कट एंड क्लियर समझ में आ गया होगा। तो मेरे हिसाब से यार देखो, अगर आ, आ, बनवा सकते हो तो अप्लाई कर दो। बाकी फॉर्म अभी भरने की मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि तुम सबसे पहला भर दोगे तो तुम्हारी रैंक वन आ जाएगी या टू आ जाएगी या तुम्हें वही सेंटर मिल जाएगा जो तुम्हें चाहिए। तुम लेट से भी भरोगे ना, बीस, दस, पंद्रह दिन, बीस दिन लेट से भी भरोगे तो मोस्ट प्रॉब्ली फर्स्ट या सेकंड सेंटर में से तुम्हें जो चाहिए होगा वो मिल जाएगा, इतना टेंशन मत लो। और सेंटर वेंटर के चक्कर में ज़्यादा टेंशन मत लो मेरे भाई, है ना। <laughs> ऐसा नहीं है कि तुम्हें सौ कोस दूर फेंक देगा दूसरा वाला सेंटर या तीसरा वाला सेंटर देके, है ना। तो इतना टेंशन मत लो, दस दिन लेट भी भरोगे तो कुछ नहीं जाने वाला है। कोई ऐसे भरने भरने का कंपटीशन थोड़ी है कि रैंक वन पहले पहले भरने वाले को रैंक वन देंगे, लास्ट में भरने वाले को जीरो परसेंटाइल देंगे, ऐसा तो है नहीं कंपटीशन। कंपटीशन तो इस चीज़ की है नहीं। तो तुम थोड़ा सा वेट कर लो, देखो एनटीए का अगर कुछ क्लेरिफिकेशन आता है तो ठीक है, अदरवाइज मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं अपडेट करता रहूंगा, टेंशन मत लो। संदीप भैया इज here, सो किस बात का फियर। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप सब कुछ क्लियर हो गया होगा और मैं फॉर्म कैसे भरना है उस पर एक detail video step by step बता दूंगा, और मैं जैसे बोलूंगा वैसे ही भरना, वरना अगर तुम कुछ गलती कर दोगे तो बाद में तुम फिर करेक्शन के लिए दौड़ोगे कि भैया करेक्शन कैसे करना, करेक्शन कैसा करना है, जो कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आजकल के यूथ में। मुझे लगता है तुम्हें उस प्रॉब्लम से बचना चाहिए, क्योंकि अगर तुम्हारा फॉर्म वॉर्म सही है तो पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस कर पाओगे। अगर तुम कुछ गड़बड़ी कर दोगे तो तुम्हें लगेगा यार पढ़ तो रहा हूँ, पर पता नहीं वो मुझे लेंगे, एडमिशन देंगे कि नहीं देंगे, कैटेगरी का फायदा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, बहुत सारी डाउट्स आपके मन में घूमती रहेंगी। तो उसके बारे में आपको टेंशन नहीं लेना है, I am here, don't worry. तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद। और अगर चैनल पर नए हो तो भैया सब्सक्राइब करके जाओ फटाफट।